नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Vicky Pansari. अगर आप पशुपालन का कार्य करते हैं तो आज का ये दो मिनट का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप सभी जानते हैं कि इस वक्त हमारे पूरे देश भर में एक बहुत ही खतरनाक बीमारी, वैसे तो ये छोटी सी बीमारी है लेकिन ये बहुत ही खतरनाक भी है। हम इसको दो रूप देंगे। छोटी तो इसलिए है, अगर आयुर्वेद में आप इसका इलाज करते हैं तो मात्र तीन दिन में आपके पशु को ठीक होने की पूरी पूरी संभावना है। और ख़तरनाक हम आपको इसलिए बता रहे हैं कि इस बीमारी में अगर आप लापरवाही बरतेंगे तो कहीं ना कहीं आपके पशु काल के ग्रास में चले जाएंगे। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ FMD की, यानी कि माउथ फूड डिजीज की, जिसको देसी भाषा में मुँह खुरी की बीमारी बोलते हैं। मुँह खुरी की इस बीमारी का बहुत ही साधारण और सटीक इलाज है आप लोगों के पास, आपके हाथ में। अगर आपके पशुओं में इस तरह की बीमारी आ गई है तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इस वक्त ये बीमारी पूरे देश भर में अपने पैर पसार रही है। इस बीमारी से हजारों पशुओं की डेथ हो जाती है, लेकिन आपके पशु का कुछ भी नहीं होगा अगर आप अच्छे तरीके से अपने पशुओं की मैनेजमेंट करेंगे और जो हम आपको ये देसी जो जड़ी बूटियां बता रहे हैं इनका उपयोग करेंगे। तो इस बीमारी में सबसे पहले तो हम लक्षण की बात करते हैं, उसके बाद उपचार की बात करते हैं। दोस्तों, इस बीमारी के लक्षण क्या हैं? आपके पशुओं के मुंह के अंदर उसके जो खुर हैं, खुर के अंदर घाव हो जाएंगे, लाल लाल चकते हो जाएंगे, उससे खून रिसने लग जाएगा, आपका पशु खाना पीना कम कर देगा, आपका पशु दिन पे दिन कमजोर होता चला जाएगा, आपके पशु का दूध का जो उत्पादन है वो कम हो जाएगा। तो ये इस बीमारी के लक्षण है। अब बात करेंगे कि इस बीमारी का इलाज हम कैसे करें। बहुत ही साधारण सा इलाज है, इतना साधारण इलाज है कि इलाज जान के आप सोच में पड़ जाएंगे कि इतनी बड़ी बीमारी और इतना सा इलाज। तो आप लोगों से एक और भी रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, आपको लगे कि ये जो जानकारी है ये हिंदुस्तान में सभी किसान भाइयों के पास हो, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को जरूर शेयर करें। तो अब आप चिकित्सा नोट कीजिए। आपके घर में होती है हल्दी, एक तो इसमें हल्दी का प्रयोग किया जाएगा, दूसरा होता है सुहागा, जिसको हम बोरेक्स बोलते हैं, इंग्लिश में बोरेक्स, हिंदी में सुहागा। सुहागा आपको पंसारी की दुकान पे या सुनार की दुकान पे बड़ी आसानी से मिल जाएगा। तो आपको करना क्या है, 50 ग्राम तो आप ले लीजिए हल्दी और 50 ग्राम ले लीजिए आप सुहागा और 50 ग्राम ले लो आप सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल, तीनों को मिला के आप एक मल्लम बना लो। इस मल्लम का अब आपको उपयोग कैसे करना है, सबसे पहले तो आप मेडिकल स्टोर पर जाइए, वहां से एक लाल दवाई मांगिए। देसी भाषा में लाल दवाई बोलते हैं, इंग्लिश में इसको बोलते हैं पोटाशियम परमैंगनेट। लाल दवाई की एक डब्बी लेके आइए, उसके अंदर से मात्र एक चने के दाने के जितनी वो लाल दवाई लीजिए और लगभग एक लीटर पानी में डाल के आपके पशु के मुंह को और जो खुर हैं यानी कि पैरों के जो पंजे हैं उनको अच्छे से साफ कर दीजिए।
उसके बाद जो मैंने आपको मल्लम बताई है, हल्दी, सुहागा और मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों के तेल की, तीनों को मिला के मुंह के अंदर और खुरों के अंदर दिन में तीन बार लगाना शुरू कर दीजिए। आप देखेंगे कि चमत्कारी रूप से आपके पशु ठीक होने शुरू हो गए। साथ ही एक खाने की भी चिकित्सा करनी है। खाने की चिकित्सा क्या है, आपके जो बाजार में मिलता है वनस्पति घी, जिसको हम डालडा घी भी बोलते हैं। दोस्तों देखिए, कई बार खोटा सिक्का भी काम आ जाता है। पहले हमारे बुजुर्ग नहीं कहते थे कि खोटा सिक्का भी काम आ जाता है, वही बात इस बीमारी में। वैसे तो पशुओं को हमेशा देसी घी ही देना चाहिए, देसी घी ही पशु के लिए सर्वोत्तम आया है, लेकिन इस बीमारी में डालडा घी बड़ा अच्छा कार्य कर रहा है। आपको करना क्या है, अच्छी क्वालिटी का कोई भी वनस्पति घी लेके आए। एक बड़े पशु की, अडल्ट पशु की मैं आपको मात्रा बता रहा हूँ, आप अपने अनुरूप छोटे बड़े पशु हो तो अपने अनुरूप मात्रा को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, डेढ़ सौ ग्राम, सौ से डेढ़ सौ ग्राम वनस्पति घी लीजिए, उसमें लगभग बीस ग्राम आप हल्दी मिलाइए, अच्छी क्वालिटी की हल्दी लेना आप, साबुत हल्दी मिल जाए उसको पीस लीजिए और वो आप उसके अंदर मिला के अपने पशु को बीस ग्राम हल्दी, डेढ़ सौ ग्राम वनस्पति घी रोज खिलाना शुरू कर दीजिए और ये मल्लम लगाइए। आप कहेंगे कि चमत्कारी रूप से तीन दिन में ही आपका पशु ठीक हो गया है। तीन से पाँच दिन ये क्रिया कीजिए, आपके पशुओं में काफ़ी रिलीफ हो जाएगा। लेकिन आप एक बात और भी याद रख लेना, ये बीमारी बड़ी खतरनाक बीमारी है। इस बीमारी की वैक्सीन हमारी सरकार द्वारा मुफ्त की जाती है। तो आपके क्षेत्र में जो अच्छे पशु चिकित्सक हैं, अच्छे जो डॉक्टर हैं, उनको भी बुलाइए, उनको बोलिए जी हमारे पशु की वैक्सीन भी कर दीजिए। अगर आप वैक्सीन भी करवा लेते हैं और साथ में ये चिकित्सा भी कर लेते हैं, अगर वैक्सीन ना भी होने पाए तो भी ये चिकित्सा तो आप शुरू कर ही दीजिए। तीन से पाँच दिन में आपके पशु को रिलीफ मिल जाएगा और आपके पशु जो काल के ग्रास में जाने वाले हैं इस बीमारी की वजह से, हमारे क्षेत्र में बहुत से पशु चले गए, तो आप अपने पशुओं पे लापरवाही ना बरतिए, इस फार्मूले का उपयोग कीजिए। और अगर आपको लगता है कि आपके विक्की भाई का ये फार्मूला स्ट्रिक्ट कार्य करेगा तो इस वीडियो को शेयर करना ना भूलिए, ताकि हिंदुस्तान में बहुत से किसानों तक ये जानकारी पहुंच सके। बहुत बहुत धन्यवाद।